कि परसने समाकल पाइब फोर जीरो टैनी स्कॉायर यक्स डीक्स का निश्चित समाकलन कीजी तो हम इसका निश्चित समाकलन कैसे करेंगे समाकलन पाइब फोर जीरो टैनी स्कॉायर यक्स डीक्स तो इसको हम आप सेख स्कॉायर में बदल लेंगे तो टैनी स्कॉायर का शूत होता है समकल 5 x 4 जिए तो से 10 स्कॉयर का हो जाएगा सेक स्कॉयर माइनस 1 दिया तो अब इसको हम दोनों को अलग अलग कर लेंगे तो समकल 5 x 4 जीरो सेक स्कॉयर एक्स दिया माइनस समकल 5 x 4 0 1 दिया तो अब हम इसका समा कलंड करेंगे तो सेक स्कॉयर एक्स का समकल एक्स होता है तो 10 x जीरो माइनस 1 का समकल एक्स तो जीरो तो अब यहां हम अलग अलग इसका मान रखेंगे एक्स का तो पहले हम 10 5 x 4 5 x 4 पर है तो 10 5 x 4 माइनस 10 0 माइनस 5 x 4 जीरो माइनस 5 x 4 जीरो माइनस 5 x 4 जीरो माइनस जीरो तो अब इसको हल कर लेते हैं तो 10 5 x 4 कमान एक मतलब 45 जीरो माइनस 5 x 4 जीरो जीरो होता है माइनस 5 x 4 जीरो है तो जीरो ही है तो जाएगा 1-5 x 4 हम झाल झाल